दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आपका एक और मज़ेदार पॉडकास्ट में और एक बार फिर से हमारे साथ हैं सतीश कुशवाहा। सतीश, स्वागत है हमारे साथ चैनल पे।
Thank you so much sir, मज़ा ही आ गया आपके चैनल पर एक बार फिर से आके।
चलिए शुरुआत करते हैं दोस्तों, है ना। तो सतीश, आज देखा जा रहा है जो यूथ हैं वो बहुत ज़्यादा प्रेरित हुए जा रहे हैं इंस्टाग्राम रील्स वीडियोस के तरफ।
हाँ।
उनका मानना है, मेरा नहीं उनका मानना है कि blogging is dead, blogging ख़त्म हो चुका है, कौन पढ़ना पसंद करता है, वो बोरिंग है।
हाँ।
और लोग कहते हैं कि अब फ्यूचर जो है वो ब्लॉग्स का है, व्लॉगिंग यानी YouTube video vlogging is future.
हाँ।
आपका क्या राय है इस पे, ऑडियंस को बताइए सतीश।
देखिए बहुत सारी चीज़ें हैं इसमें, लाइक अगर हम एक वर्ड में बोलें कि blogging डेड हो रहा है तो मैं बोलूँगा नहीं।
हम्म,
और कई लोगों को इसलिए लग रहा है कि जैसे देखिए क्या होता है ना कि बहुत सारी चीज़ें होती है कि आप एक ही क्वेश्चन का आपको दो आंसर मिलेगा। जो बंदा कर रहा होगा उससे अगर पूछेंगे तो बोलेगा हाँ भाई हो रहा है। लाइक अगर मैं मेरे ब्लॉग चलते हैं, मैं जिनको इंटरव्यू करता हूँ उनके ब्लॉग चलते हैं, तो मैं कैसे कह दूँ कि blogging डेड हो गया।
हम्म, हम्म।
वहीं पे किसी ने मान लीजिए ट्राई किया, लाइक उसको समझ में नहीं आया या फिर किसी चीज़ की वजह से वो फेल हो गया, तो बोलेगा भाई blogging नहीं हो सकता। कोई भी चीज़ हो, लाइक वो चीज़ें ट्राई कर रहा, अगर उससे नहीं हुआ तो बोलेगा भाई ये चीज़ें वर्क नहीं करती।
जी जी। तो सतीश, मैं पूछना चाहूँगा कि जो लोग blogging में कदम रखना चाहते हैं शुरुआत में, तो ज़्यादातर ब्लॉगर जो फ्री टूल है blogging शुरुआत करने के लिए, गूगल का ब्लॉगर, ब्लॉग स्पॉट जो पहले था, उससे शुरुआत करते हैं।
हाँ। हाँ। हाँ।
क्या आज भी कोई शुरुआत करना चाहे तो ब्लॉगर या ब्लॉग ब्लॉग स्पॉट ही सही रहेगा या फिर वर्डप्रेस पे उसको स्विच होना चाहिए, शुरुआत करना चाहिए डायरेक्टली?
और ऐसा नहीं है कि हम ब्लॉगर से नहीं कर सकते, ब्लॉगर डॉट कॉम से भी हम सर फ्री में blogging शुरू कर सकते हैं। बट वही है कि बहुत सारी चीज़ें होती है वर्डप्रेस में जब हम जाते हैं तो हमारे पास बहुत सारे प्लगइन्स होते हैं जो इजीली हम सेटअप कर सकते हैं। लाइक एसईओ के लिए हमारे पास रैंक मैथ प्लगइन होता है जो हम वहाँ से अपना अपने ब्लॉग को एसईओ फ्रेंडली बना सकते हैं इजीली उसको उसकी हेल्प से। बहुत सारी चीज़ें होती हैं, बट ब्लॉगर में आपको वो सारे फीचर्स नहीं मिलते हैं, इसलिए मैं बोलता हूँ शुरुआत आप वर्डप्रेस से करो।
एग्जैक्टली। तो सतीश ने जैसा कहा कि शुरुआत आप वर्डप्रेस से करो, और मैं भी यही रिकमेंड करता हूँ कि फ्री के चीज़ें में बहुत वहाँ लिमिटेशन है, तो ब्लॉग अगर आप वर्डप्रेस से शुरुआत करें ज़्यादा बेहतर है। और जब बात हो ही रही है वर्डप्रेस की, तो मैं यहाँ पे आपको एक इंट्रोड्यूस करना चाहूँगा कि अगर आप अभी शुरुआत करना चाहते हैं तो एक बेहतरीन मौका है, क्योंकि Bluehost का बर्थडे सेल चल रहा है जिसपे sixty five percent, sixty five percent off मिल रहा है आपको सेलेक्टेड प्लान पे। इंडिया सर्वर सेलेक्ट कीजिएगा। यहाँ पे प्लान बहुत से, थोड़ा इंट्रोड्यूस कर दूँ। सबसे पहले बेसिक, उसमें आपको एक website होस्ट कर सकते हैं, fifty G B S S D super fast speed मिलेगा आपको, अनमीटर्ड बैंडविड्थ, कोई भी रोक टोक नहीं रहेगा, domain free, S S L free. दूसरे प्लान में आपको यहाँ पे अनलिमिटेड website होस्ट कर सकते हैं, अनलिमिटेड आपको एस एस डी और अनलिमिटेड आपको बैंडविड्थ और फ्री एस एस एल मिलता है। बाकी और बिजनेस प्लान है, चॉइस प्लान है और ऑनलाइन स्टोर का प्लान है, जो आपको ऑप्ट करता है वो कर सकते हैं। लेकिन मैं यहाँ पे बेसिक प्लान के साथ जा रहा हूँ, मुझे एक website होस्ट करना है। तो सबसे पहले यहाँ पे आपको आप अपने website का डोमेन जो कि आपको फ्री में मिलने वाला वो यहाँ चूज़ कर सकते हैं। उसके बाद साइन इन कीजिए अपने गूगल आईडी से और अपना डिटेल भरिए। उसके बाद आपको यहाँ पे मिलता है प्लान्स का ऑफर। सबसे जो बेहतरीन ऑफर चल रहा है वो इसी प्लान में छत्तीस महीने वाले में आप ऑप्ट कीजिए। और बाकी और भी प्लान है, लेकिन मैं आप सबसे पहले आप ये चेकआउट जब जितना बॉक्सेस होगा हटा लीजिएगा, चेक हटा लीजिएगा ताकि आपको बेस्ट प्राइसिंग मिल सके। और यहाँ पे देखिए बारह महीने में आपको तैंतीस सौ, अगर आप चौबीस महीना करते हैं तो आपको छः हज़ार और छत्तीस महीने में आपको सिर्फ पाँच हज़ार तीन सौ पड़ा। दोस्तों बेहतरीन मौका है, मिस मत कीजिए। तो सतीश अब बढ़ते हैं आगे और आपको अगला सवाल पूछते हैं कि आखिर कमाई किस में ज़्यादा है।
हम्म।
मेन तो ऑडियंस का इंटेंशन यही होता है कि blogging में ज़्यादा कमाई है या फिर youtube में ज़्यादा कमाई है।
हम्म।
पॉइंट ऑफ व्यू अर्निंग के हिसाब से आप किसको ज़्यादा रेट करेंगे?
देखिए कमाई हर जगह पे है सर। अगर कमाई नहीं होता तो मैं youtube नहीं कर रहा होता, और अगर मेरी शुरुआत, मेरी जर्नी जो हुई थी blogging से हुई थी। इवन मैं बहुत सारे मेरे ब्लॉगर दोस्त हैं जो blogging से बहुत अच्छा पैसा कमाते हैं।
हम्म।
अब यहाँ पे दो कंडीशन हो जाता है, कई लोग सर youtube में कंफर्टेबल नहीं होते, लाइक फेस दिखाने में या फिर बोलने में उतना कंफर्टेबल नहीं होते जितना वो अपनी बातों को लिख के एक्सप्रेस कर सकते हैं, या फिर जो आर्टिकल के थ्रू चीज़ों को लिख के कंटेंट बना के वो कर सकते हैं। तो बहुत सारी चीज़ें इन, इसके अलावा एक और चीज़ आती है कि बहुत सारे ऐसे टॉपिक्स हैं जिनको लोग वीडियो में बनाएंगे ना तो उस पर उनको लगता है कंपटीशन बढ़ जाएगा इसलिए, और उसमें वो लंबे समय तक पैसे बना सकते थे, तो इसलिए वो youtube नहीं करते, उसको ब्लॉग के ही थ्रू चीज़ें करते हैं।
हम्म। अच्छा, एक सवाल है जो आमतौर पर नए लोग जो आते हैं उनको हड़बड़ी बहुत ज़्यादा होती है। मान लीजिए किसी को इमरजेंसी है कि हम शुरुआत करते हैं और शुरुआत करने के बाद कितने महीने बाद हम अर्निंग करना शुरू कर सकते हैं। जैसे youtube पे शुरुआत करते, पहले youtube पे होता क्या था कि आप, मैं देखता था कि चैनल मोनेटाइज होने में लगभग छः महीने साल भर लग जाते थे आमतौर पे। आज की डेट में देखा जा रहा है कि ये चीज़ें बहुत फास्ट हो जा रही हैं और लोग एक दो महीने में ही आदमी, जब बहुत सारे लोग एक दो महीने तीन महीने में मोनेटाइज कर लें जो लोग अगर काम कर रहे हैं, तो वही ऑडियंस पूछना चाहती है कि अगर हम ब्लॉग शुरुआत करें blogging की लिख के तो आ, कितना समय लगेगा उसमें? क्योंकि youtube पे वायरलिटी, youtube पे एक चीज़ होता है वायरलिटी, कभी-कभी कुछ चीज़ वायरल हो गई ट्रेंडिंग चीज़ें तो सडनली वो क्लिक कर जाती हैं और विद इन पंद्रह से बीस दिन में ही चैनल मोनेटाइज हो जाता है। तो blogging में कुछ ऐसा होता है कि कितना समय लग सकता है सतीश?
ब्लॉग जी, blogging में भी ऐसा होता है, बट ये पूरा पूरा डिपेंड करता है कि जो बंदा ब्लॉग शुरू कर रहा है क्या एकदम से न्यूबी है, मतलब उसने जस्ट अभी शुरू किया, उसके पहले उसको blogging का एबीसीडी कुछ नहीं पता था।
हम्म।
वहीं पे जो आप बात कर रहे हैं कि youtube में कोई बंदा आया, youtube करने लगा और एकदम से वायरल हो गया, वो youtube को बहुत समय से वो देख रहा होगा, बहुत समय से एनालाइज कर रहा होगा, फिर जाके उसने शुरू किया और उस वो एक दो महीने में चल गया।
हम्म। हम्म।
बट अगर शुरुआत कोई कर रहा है कि जस्ट जैसे आज उसको पता चला blogging के बारे में और आज से एफर्ट्स डाल रहा है, तो कम से कम छः महीना से लेके एक साल पकड़ लीजिए उसको पहले पेमेंट आने में, इतना समय तो देना ही पड़ेगा।
Okay ओके ओके ओके. एक चीज़ और बहुत कॉमन क्वेश्चन है, आजकल लोग बहुत कंफ्यूज हैं जो blogging इंडस्ट्री में आ रहे हैं, बच्चे खास करके, आ, वो सोच रहे हैं कि शुरुआत क्या करें। लोग सभी जानते हैं कि रैंक कराना बहुत मुश्किल होता है पोस्ट का, तो आजकल तो और भी ट्रेंड चल गया है जैसे वेब स्टोरीज़ का, गूगल डिस्कवर में पोस्ट को लाना, उसके लिए लिखना और अलग होता है रैंकिंग करने के लिए चाहिए।
हाँ।
तो किस चीज़ पे नए लोगों को फोकस करना चाहिए ताकि ताकि जल्दी से जल्दी अर्निंग हो सके?
बिल्कुल, नए लोग को अगर शुरू करने के लिए मैं एक लाइक सिंपल स्टेप्स में बता दूँ तो सबसे पहले क्या करना है ना, ऐसा निश सेलेक्ट करना है जिसके लाइक निश कोई भी सेलेक्ट करो बट उसमें जो कीवर्ड आप सेलेक्ट कर रहे हो ना उस पर ज़्यादा आर्टिकल ना लिखे गए हो, फ्रेश होने चाहिए।
हम्म।
जो आपके टॉपिक सेलेक्ट कर रहे हो ना शुरुआत में वो फ्रेश होने चाहिए, क्योंकि जो गूगल है ना उसको ही ज़्यादा प्रायोरिटी देगा जो फ्रेश आर्टिकल लिखेगा, यूनिक आर्टिकल लिखेगा।
ओके ओके ओके
क्योंकि दिक्कत क्या है कि लोग अभी चैट जीपीटी आ गया है, बहुत सारी चीज़ें आ गई हैं, या फिर जिससे blogging सीख रहे हैं उसके ही आर्टिकल्स को कॉपी पेस्ट करना शुरू कर दे रहे हैं, जिसकी वजह से गूगल समझ ले रहा है कि हाँ ये क्वालिटी ब्लॉग नहीं है और उनको एडसेंस अप्रूवल में भी दिक्कत हो रहा है। तो सबसे पहले हमें यूनिक और फ्रेश टॉपिक ढूंढना है।
हम्म।
उसके लिए भी तरीका हमने बताया हुआ है, जैसे कि एक तरीका मैं बता दूं, सिंपली आपको कोई भी अगर आपने कीवर्ड पकड़ा, उस कीवर्ड को ना गूगल में आप सर्च करिए, अब देखिए कि जो टॉप टेन रिजल्ट आ रहा है उसमें से कौन सा ब्लॉग नया है। अगर उसमें कोई नया ब्लॉग दिख रहा है, इसका मतलब आप भी अगर उससे रिलेटेड आप ब्लॉग पोस्ट लिखते हो तो आपके रैंकिंग के चांसेस हैं, क्योंकि अगर उस नए ब्लॉग ने रैंक कर लिया है तो क्योंकि उसकी भी अथॉरिटी कम थी तो रैंक कर गया, तो आपकी भी नए ब्लॉग की अथॉरिटी कम है तो आप भी रैंक कर जाओगे। एक मतलब पहला मेथड है। तो यूनिक और फ्रेश के पीछे हमें भागना है, और साथ ही साथ उसके बाद जो दूसरा स्टेप है, जो लोग आ रहे हैं आपके, जो विजिट कर रहे हैं, उनको ना आपको एक ग्रुप में या फिर पुश नोटिफिकेशन के थ्रू आपको इकट्ठा करना है उन यूजर्स को।
हम्म हम्म।
जो अगर दूसरा हम बात करें तो जो भी यूजर आ रहे हैं उनको आपको ना सेव करना है, इकट्ठा करना है। जैसे आप या तो टेलीग्राम ग्रुप में इकट्ठा करो या व्हाट्सएप ग्रुप में। और एक सबसे बढ़िया है नोटिफिकेशन टूल। बहुत सारे मार्केट में फ्री नोटिफिकेशन टूल आते हैं, जैसे वन वन सिग्नल है और भी वेब पुशर करके हैं, जिनको आप लगा सकते हो।
बिल्कुल। हम्म हम्म।
इससे फ़ायदा ये मिलता है कि जब आप नया आर्टिकल लिखोगे तो उनको आप नोटिफिकेशन भेज पाओगे, और नोटिफिकेशन भेजने से क्या होता है ना कि गूगल में आ, वो जाता है, सिग्नल जाता है कि इस आर्टिकल पे काफ़ी एंगेजमेंट हो रहा है।
नोटिफिकेशन भेज सकते हो।
फिर अगर उसको लगता है कि क्वालिटी एंगेजमेंट है तो उसको और पुश करता है, उसके थ्रू डिस्कवर में जाने के चांसेस ज़्यादा बढ़ जाते हैं। थर्ड है कि आप जो भी आर्टिकल बना रहे हो उसके वेब स्टोरीज भी बनाओ, क्योंकि वेब स्टोरीज भी काफ़ी लोग काम कर रहे हैं कम वेब स्टोरीज पे।
Okay okay okay
आज भी इतना वीडियो बनाने के बाद भी आज भी इस पर लोग काम करने वाले कम हैं। तो अगर आप इस पर हर एक आर्टिकल का वेब स्टोरी बनाते हो तो उससे भी आपका जो डिस्कवर में आपके वेब स्टोरीज जाती हैं, साथ ही साथ सर्च में भी आता है, तो ऐसे करके आपके ब्लॉग का रीच बढ़ते जाता है।
okay
तो उस नए लोगों के लिए ये शुरू करने का बेहतरीन ये, ये स्टेप्स है, मतलब इससे आप शुरुआत कर सकते हैं।
okay okay exactly. सतीश, एक चीज़ बहुत लोगों में कन्फ्यूज़न है, बहुत ज़्यादा कन्फ्यूज़न है कि हम अगर पोस्ट लिखते हैं, ब्लॉग पोस्ट, और उसमें चैट जीपीटी का बहुत ट्रेंड चल गया है, उसका इस्तेमाल करके हम पोस्ट लिखते हैं, पेस्ट करते हैं, तो वो अप्रूव होता है एडसेंस या नहीं, ये आप इस पर कुछ बताइए।
देखिए, एडसेंस अप्रूव होने में बहुत दिक्कत होगी, क्योंकि चैट जीपीटी में आप वही चीज़ें वो लिख के देगा जो ऑलरेडी इंटरनेट पे लिखी जा चुकी हैं। कितना भी वो यूनिक बनाने की कोशिश करेगा वो पता चल जाएगा कि एआई के द्वारा ही लिखा गया है और उतना वैल्यू नहीं ऐड कर रहा है अगर हम सीधा सीधा चैट जीपीटी से लिखवाएंगे तो। हालांकि चैट जीपीटी जो फोर है, जो लाइक उसका एडवांस वर्जन है, उससे हम थोड़ा बहुत लाइक क्वालिटी चीज़ें लिख सकते हैं, लेकिन उसके लिए भी आपको राइटिंग में प्रो होना पड़ेगा।
हम्म।
लाइक बिगिनर्स के लिए तो है ही नहीं, मैं ये बोलूँगा जिनको जो चैट जीपीटी को चलाने में प्रो हैं और जो blogging काफ़ी टाइम से कर रहे हैं उनके लिए चैट जीपीटी काफ़ी यूज़फुल टूल है। बट जो नए लोग हैं ना उनके लिए नहीं है, क्योंकि वो लोग सीधा सीधा कॉपी पेस्ट करते हैं।
हम्म।
ओके।
तो इसमें भी आपको थोड़ा सा दिमाग लगाना है। जी, तो मैं रिकमेंड नहीं करता चैट जीपीटी को।
राइट राइट। ओके ओके मैं गुड।
हाँ।
एक और सवाल है जो कि जैसे शुरुआत करने के लिए, जैसे अगर YouTube हम लोग शुरुआत करते हैं तो उसमें पहले कुछ नहीं था, पहले तो लोग फ़ोन से शुरू शूट करके वीडियो डालते थे, चल जाता था। हमने भी इवन फ़ोन से स्टार्ट किए थे। आज की डेट में काफ़ी YouTube भी एडवांस हो गया, ऑडियंस का एक्सपेक्टेशन भी काफ़ी हो गया, high quality audio, high quality video, animations और मतलब बेहतरीन चीज़ चाहते हैं अगर वो देख रहे हैं तो, ठीक है। तो ऑब्वियस सी बात है आज के डेट में भी YouTube भी कोई स्टार्ट कर रहा है, थोड़ा इन्वेस्टमेंट तो खर्चा ज़्यादा हो गया, कम से कम पचास साठ हज़ार रुपये तो लग ही जाएंगे सब कुछ टूल्स अगर खरीदेंगे इंसान तो।
आराम से।
वैसे वैसे ही अगर अगर एक बेसिक आज के डेट में क्या रिक्वायरमेंट होगा, कितना कैपिटल की रिक्वायरमेंट होगी अगर वो एक blogging करना चाहे, क्या मोबाइल से पॉसिबल है या फिर लैपटॉप वगैरह चाहिए या क्या, आप उस पर बताइए कुछ।
मोबाइल से हो जाएगी चीज़ें, बट मोबाइल से थोड़ा सा मुश्किल होगा क्योंकि आपको भी पता है कि उसमें आर्टिकल लिखना होता है, बहुत सारी चीज़ें सेटअप करनी होती है, तो छोटा छोटा दिखेगा ना, आप इतने अच्छे से काम नहीं कर पाओगे। बट अगर आपके पास नहीं है, लाइक उतना खर्चा नहीं कर सकते, लैपटॉप भर का पैसा नहीं आप डाल सकते। हालांकि लैपटॉप भी आपको हाई एंड नहीं चाहिए, अब youtube के लिए तो थोड़ा सा हाई एंड लैपटॉप चाहिए होता है, बट इसमें आप तीस चालीस हज़ार के ही लैपटॉप में काम चला सकते हो।
हम्म।
बट मैं ये बोलूँगा कि आप फ़ोन से ही, अगर आप लाइक आपके पास पैसे नहीं है तो फ़ोन से ही शुरू कर सकते हैं। बाकी जो बेसिक आपके खर्चे लगेंगे होस्टिंग और डोमेन का लगेगा। लाइक अभी आजकल तो एक साल का जो है लाइक साढ़े तीन से चार हज़ार रुपये में एक साल का आपका डोमेन और होस्टिंग मिल जाता है। लाइक अभी तो आजकल होस्टिंग में एक साल का प्लान लेते हो तो आपको डोमेन भी बिल्कुल फ्री मिल जाता है।
जी। एग्जैक्टली।
तो तीन मतलब तीन से चार हज़ार रुपये में आप शुरू कर सकते हो और आप जो वीडियो देख रहे हो फ़ोन से ही देख रहे हो तो इस फ़ोन से भी हम चीज़ें शुरू कर सकते हैं।
राइट। एक्सटर्नल ट्रैफिक, जैसे लोगों का मानना है कि सर्च इंजन में रैंक करना बहुत मुश्किल होता है, कुछ लोग कोशिश करते हैं कि हम website तो बना दिए, ठीक है, वर्डप्रेस इंस्टॉल कर दिए, लिखना जानते हैं, तो रैंक तो हमसे नहीं हो पा रहा है।
हाँ। हम्म।
तो क्या एक्सटर्नल ट्रैफिक हम, अगर मेरे पास social media page है, वहाँ पे ट्रैफिक है, हमारे पास ऑडियंस है, तो हम डायरेक्ट अगर लिंक डाल के ट्रैफिक अगर देते हैं अपने फेसबुक का, instagram का, youtube वगैरह का, तो क्या उससे कोई दिक्कत होता है एडसेंस को या फिर ब्लॉग को कोई प्रॉब्लम होगी या नहीं?
देखिए, आप ट्रैफिक कहीं से भी दीजिए, अगर वो क्वालिटी लोग आ रहे हैं, क्वालिटी यूजर्स हैं, तो कोई दिक्कत नहीं होगी। लाइक रेलेवेंट ट्रैफिक भेजिए कि मत इंटेंट उसका क्लियर होना चाहिए।
हम्म।
जैसे आप मिसलीड करके आप ट्रैफिक मत लेके आइए, मेरे कहने का मतलब है।
ओके।
आप चाहें जिस भी थर्ड पार्टी से लीजिए, जैसे मैंने शुरू में ही बोला कि अगर आप एक व्हाट्सएप ग्रुप बना लेते हैं या फिर टेलीग्राम ग्रुप बना लेते हैं, नोटिफिकेशन टूल लगा लीजिए, तो ये एक्सटर्नल ट्रैफिक सोर्स ही हो गए कि आप इंस्टेंट ट्रैफिक भेजने के लिए आप इनका यूज़ करेंगे।
ओके।
तो वैसे ही अगर आपका पेज है तो और अच्छी बात है। उससे क्या होगा कि अगर आप अच्छे से लाइक जैसे मैंने बोला मिसलीड नहीं करना है, अच्छे तरीके से अगर आपने अपने आर्टिकल को प्रमोट किया है तो उससे क्या होगा, डिस्कवर भी जाने के चांसेस हो जाते हैं।
हम्म। राइट राइट ओके सतीश, जैसा कि हम सभी जानते हैं कि YouTube पे एसईओ बहुत मायने नहीं रखता है, बहुत मायने नहीं रखता है। अब सिंपल बात कर ले, कुछ चीज़ें हैं तो सर्चेबल है उसके लिए मायने रखते हैं, लेकिन गूगल का बहुत इंजन स्मार्ट है कि वो चीज़ें थो, थो, एक, एक दो कीवर्ड भी हैं टाइटल से पकड़ के या डिस्क्रिप्शन से पकड़ के उसे रैंक करता है वॉच टाइम के बेसिस पे।
हम्म। जी।
और जैसे व्लॉग वगैरह नॉर्मल व्लॉग हो रहा है जो व्लॉगिंग कर रहे हैं वो कुछ भी टाइटल डालते हैं अगर ऑडियंस पकड़े गए हैं तो वो रोज़ देख रहे हैं। तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा यूट्यूब पे केस में बहुत ज़्यादा मायने रखता है कुछ हद तक एस लेकिन बहुत लिमिटेड टाइटल डिस्क्रिप्शन और हैशटैग वगैरह थोड़ा बहुत।
हम्म हम्म
तो सवाल ये है कि अगर कोई blogging में ब्लॉग लिख के अर्निंग करना चाहता है उसको एस ज़ीरो नॉलेज है तो what is the scope क्या वो कर सकता है कुछ कमाई?
hmm.
क्या चांसेस हैं उसके? या फिर ज़रूरी है एस बिल्कुल अगर अर्न करना चाहता है तो?
देखिए सर एसईओ कोई बहुत बड़ा वो नहीं है हवा हवा लोगों ने बना दिया कि एसईओ टफ है। देखिए एसईओ वही जैसे मैंने बोला कि शुरुआत में ही आपको आर्टिकल लिखने आना चाहिए।
हम्म।
तो आर्टिकल लिखने में कीवर्ड का भी हम कैसे उसमें वो करेंगे, क्या बोलते हैं, इंटीग्रेशन ऐसा करना है कि हमारा एक सेंटेंस भी बन जाए, उसमें कीवर्ड भी आ जाए आर्टिकल में, एक पैराग्राफ भी हमारा बन जाए और कीवर्ड भी आ जाए।
हम्म।
अगर हम सिंपली देखें यूज़र के लिए अगर हेल्पफुल कंटेंट बनाते हैं, लाइक यूज़र का जो इंटेंट है वो फुलफिल होना चाहिए। जैसे मान लीजिए कोई कुछ भी सर्च कर रहा है, जिस इंटेंट से वो सर्च कर रहा है, अगर आपके आर्टिकल में उसका इंटेंट फुलफिल होता है तो वही समझिए वो एसईओ एकदम एसईओ के लिए अच्छा है, लाइक गूगल के लिए वो अच्छा है, गूगल के नज़र में वो आर्टिकल बेस्ट है, वो रैंक करा देगा।
ओके हम्म राइट ओके ओके ये तो ऑन पेज होगा सतीश क्या आज भी बैकलिंक वगैरह मायने रखते हैं जो ऑफ़ पेज एसईओ की बात अगर करें तो?
तो पूरा पूरा इंटेंट पे डिपेंड करता है। हाँ। हम्म। बैकलिंक शुरू में आ, मतलब शुरू में उसके चक्कर में नहीं पड़ना चाहिए। जब आप तीन महीना चार महीना काम कर लेते हो, थोड़ा बहुत ट्रैफिक आ जाता है, अच्छा खासा आपके पास एक पूरा बेस बन जाता है कंटेंट का, तो जाके आप बैकलिंक पे काम कर सकते हैं।
हम्म हम्म।
आप गेस्ट पोस्ट कर सकते हैं या फिर आप किसी को लाइक पैसे दे के आप उनके ब्लॉग से वो लिंक ले सकते हैं।
लिख सकते हैं।
तो हाँ, इस तरह से कर सकते हैं।
गुड सतीश एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ पूछना चाहेंगे आपसे।
हम्म।
जैसे हम लोग आज के डेट में यूट्यूब पे जो देखते हैं वो वॉच टाइम बहुत इंपॉर्टेंट होता है ठीक है? उस पर उसके ऊपर सब कुछ निर्भर करता है कि ऑडियंस अगर आप आपके वीडियो पे वॉच टाइम दे रही है तो वो सजेस्टेड होता है फ्यूचर और ग्रोथ होता है उस चैनल का उस वीडियो का। वैसे ही अगर कोई ऑडियंस ब्लॉग पोस्ट पे उतरा हुआ है लैंड कर रहा है उसे पढ़ रहा है कितना देर वो टिकता है वहाँ पे तो वो क्या मायने रखते हैं और क्या इसको शायद बाउंस रेट कहते हैं या कुछ आप इसे थोड़ा एक्सप्लेन कीजिए।
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल सही क्वेश्चन आपने किया। इसमें दो चीज़ें हो सकती है सर। जैसे मान लीजिए कई बार क्या होता है कि किसी का वन वर्ड का ही उसका क्वेरी था, लाइक उसका आंसर एक सेंटेंस में ही हो जाता, तो अब उसके लिए तो पूरा आर्टिकल पड़ेगा नहीं।
हम्म
और गूगल भी इतना स्मार्ट हो गया है कि क्या करता है कि आर्टिकल से बस वही पार्ट हाईलाइट कर देता है जहाँ पे उसका आंसर होता है।
हम्म एग्जैक्टली
जैसे आपने कुछ कुछ ऐसा आपने सर्च किया गूगल में और उसका आंसर एक ही वर्ड में है, तो वो एक उसके ऊपर एक कलर दिखा देगा कि हाँ ये आप सर्च कर रहे थे वो, वो ये चीज़ है।
हम्म हाँ हाँ। हम्म
अगर आपको पढ़ना है पूरा तो आप पूरा पढ़ सकते हैं। तो ऐसा नहीं, अगर इंटेंट फुलफिल हो गया, जैसे मैं कह रहा हूँ यूज़र का इंटेंट फुल वो पूरा हो गया तो वो आपका जो आर्टिकल है वो बेस्ट है।
हम्म
गूगल वहाँ पे टाइम नहीं देखेगा फिर, क्योंकि वो देख रहा है कि यूज़र का जो इंटेंट था वो पूरा हो गया।
राइट
आप समझ रहे हैं? वैसे अगर हाँ, अगर वो आर्टिकल पढ़ने वाला है पूरा स्टेप बाय स्टेप कुछ ट्यूटोरियल है, तो वहाँ पे एंगेजमेंट भी मैटर करेगा कितने समय तक वो टिक रहा है।
बिल्कुल बिल्कुल। ओके तो ये चीज़ है।
हाँ, तो ये दो दो तरह से हम इसको देख सकते हैं।
हम्म। आमतौर पर मैंने सुना है बहुत से ब्लॉगर्स वगैरह द्वारा कि वो लोग ज़्यादातर जो बड़े ब्लॉगर देखे हैं वो एफिलिएट ज़्यादा प्रेफर करते हैं, एफिलिएट प्रोग्राम से अर्निंग करना हो अपने ब्लॉग पे रादर देन एड नेटवर्क्स।
जी हम्म।
तो आज की स्थिति में आप क्या बताएँ, कौन सा बेहतर होगा शुरुआती दौर के लिए, लोगों के लिए जो शुरुआत करना चाहते हैं, एफिलिएट एड नेटवर्क्स दोनों से?
शुरुआत शुरुआत के लिए तो सर मैं ये बोलूँगा कि गूगल एडसेंस के साथ ही जाएँ, क्योंकि अफिलिएट करना और कन्वर्ट करना थोड़ा सा मुश्किल टास्क हो जाता है। वो थोड़ा सा प्रो हो जाते हो, जब थोड़ा समय हो जाता है आपको, तब वो चीज़ें आप करोगे तो आप अच्छे से कर पाओगे। जैसे कई तरह के आर्टिकल होते हैं या फिर कई तरह के कीवर्ड्स होते हैं। एक होता है सिर्फ इंफॉर्मेशनल कीवर्ड होता है, दूसरा होता है कमर्शियल होता है, तीसरा होता है ट्रांजेक्शनल होता है, कई कई मिक्स होते हैं।
हम्म,
तो मतलब तीन चार टाइप के कीवर्ड्स होते हैं। तो अब मान लीजिए कि किस तरह के कीवर्ड्स पे आप फोकस कर रहे हैं। आप सीधा सीधा आप जैसे मान लीजिए आपने ऐसे कीवर्ड को टारगेट करना शुरू किया कि best phone under fifteen thousand rupees, best best smartphone under fifteen thousand rupees, a a like ऐसा है ना कि कमर्शियल कीवर्ड है कि लोग जो यूजर सर्च कर रहा है ना वो ज़रूर फ़ोन खरीदने के लिए सोच रहा है, उसके दिमाग में ऐसा है कि वो फ़ोन खरीदेगा, तभी जाके उसने कीवर्ड को सर्च किया है।
हम्म, ओके।
तो ऐसे में हम इसमें हम अफिलिएट कर सकते हैं, बट इसमें ऑलरेडी काफ़ी बड़े बड़े लोग काम कर रहे हैं, लाइक कंपटीशन इसमें बहुत ज़्यादा हाई होगा।
ओ ओके।
तो ऐसे में अगर कमर्शियल में हम अगर टारगेट कर रहे हैं, लाइक अफिलिएट करना है, तो हमें इसमें भी जाना है, ऐसे कीवर्ड को टारगेट करना है कि जिसपे कंपटीशन कम है। अब उसके लिए ढूंढने के लिए आपके पास पेड टूल पे आपको पैसा खर्चा करना पड़ेगा, जैसे एच है या फिर सेमरश है, सेमरश है, वहाँ पे आपको खर्चा करना पड़ेगा।
हम्म हम्म हम्म
तो जाके आप थोड़ा रिसर्च करोगे तो आपको समझ में आएगा कि कौन कौन से ऐसे कीवर्ड हैं जो जिन पे कंपटीशन कम है।
ओके ओके। सतीश, मान लीजिए किसी के पास पैसा नहीं है एचरफ या फिर सिमरफ के लिए, तो क्या कोई अल्टरनेटिव आप बता सकते हैं कि वो गूगल गूगल प्लानर या फिर कोई और जो फ्री में काम चला सकें बिगिनर्स,
फ्री में सबसे बढ़िया टूल है गूगल सर्च। गूगल सर्च में ही आप क्वेश्चनिंग करिए, लाइक जो भी कीवर्ड है ना उसके आगे क्वेश्चन करिए, और इसके ऊपर मैंने पूरा डिटेल से भी हाँ सजेस्ट जो आता है, और सजेस्ट के अलावा नीचे एक रिलेटेड सर्च क्वेरीज करके एक और आता है।
जो सजेस्ट आता है? हम्म हम्म हम्म
प्लस उसके अलावा जब आप जो सर्च रिजल्ट्स में ही आपको लिख के आता है पीपल आल्सो आस्क करके, उसमें क्वेश्चंस दिखाता है।
हाँ।
तो एक क्वेश्चन पे टैप करके जैसे ही आप क्लोज करेंगे फिर और नीचे चार क्वेश्चन आ जाते हैं, फिर एक क्वेश्चन पे क्लिक करके फिर आप उसको क्लोज करेंगे और नीचे चार क्वेश्चन आ जाते हैं।
बिल्कुल।
तो ऐसे एक ही टॉपिक से रिलेटेड आपको, यस, ऐसे एक ही टॉपिक से रिलेटेड बहुत सारे कीवर्ड्स आपको मिल जाते हैं।
तो यहाँ से आइडियाज़ लेना बेहतर है।
यस,
सतीश, गूगल एड्स में बहुत लोगों को अप्रूवल में दिक्कत होती है, वो चाहते हैं कि कोई अल्टरनेट होता, तो अगर कोई अल्टरनेट जैसे मीडिया डॉट नेट वगैरह हो गया और कोई और अगर आप रिकमेंड करना चाहें ब्लॉगर्स को,
अल्टरनेट आई थिंक एक एडेस्ट्रा करके है जो जहाँ से हो जाता है, अल्टरनेट है। बट अभी तो इस समय तो एडसेंस भी सीपीसी थोड़ा सा कम दे रहा है, तो ये लोग तो और सीपीसी कम देंगे।
तो बेस्ट गूगल एडसेंस ही है।
बेस्ट बेस्ट तो गूगल एडसेंस है सर।
एग्जैक्टली। सतीश, हम मीडिया डॉट नेट डॉट नेट भी इस्तेमाल करते थे पहले और वो भी काफ़ी अच्छा परफॉर्म करता है, है मीडिया डॉट नेट भी, याहू बिंग का।
तो उसकी जो उस मीडिया डॉट नेट का जो क्राइटेरिया है ना, थोड़ा सा आ, वो है टफ है, लाइक उसके लिए भी इंग्लिश में ही होना चाहिए, इंग्लिश में, हिंदी पे नहीं काम करेगा।
हाँ डेफिनेटली इंग्लिश भी होना चाहिए और निच भी वो लिमिटेड करता है, सारे निच पे नहीं करता है। ओके, तो अगला सवाल ये सतीश से एक कॉमन क्वेश्चन पूछते हैं, लोगों के मन में डाउट होता है कि अगर हम पोस्ट लिखते हैं, ब्लॉग पोस्ट, तो कितना लंबा, कितने वर्ड्स का मिनिमम लिखें ताकि वो बेहतर हो रैंकिंग के लिए?
मिनिमम तो कम से कम 600-700 वर्ड लिखिए। और अभी देखो 600-700 वर्ड भी मतलब एनफ नहीं है। बहुत बार क्या होता है कि हमने मान लीजिए कोई चीज़ लिखा है कि 10 तरीके ऑनलाइन पैसे कमाने के, उसी में किसी ने 15 तरीके लिख दिए तो गूगल थोड़ा सा उसको प्रायोरिटी देने लगेगा।
हम्म।
तो कुछ आर्टिकल टू आर्टिकल डिपेंड करता है, कीवर्ड टू कीवर्ड डिपेंड करता है कि उसमें कितना वर्ड एनफ है।
ओके ओके।
तो मिनिमम 600 पकड़ के चलिए, 600 वर्ड तो होना चाहिए। बट क्या होता है, मैंने ऐसा बोल दिया ना तो कई लोग क्या करेंगे, जैसे तैसे करके 600 वर्ड कंप्लीट कर देंगे। वैसे नहीं करना है।
ओके।
हाँ, टोटल पूरा यूज़र को ध्यान में रखते हुए हम आर्टिकल बनाना है, यूज़र को वैल्यू मिलना चाहिए।
ओके। सतीश, लोग क्या करते हैं कि आमतौर पे जिनको blogging करते हैं वो एसईओ प्लगइन्स वगैरह इस्तेमाल करना प्रेफर करते हैं, जैसे योस्ट हो गया, रैंक मैथ हो गया। इससे क्या एडवांटेज होते हैं बिगनर्स के लिए, अगर हम नहीं करें तो क्या होगा?
जी हम्म नहीं, बिल्कुल एडवांटेज होते हैं। इसमें बहुत सारे पैरामीटर्स होते हैं जो अगर हम मिस कर रहे होते हैं तो हमें बता देता है कि आपने ये चीज़ यूज़ नहीं किया है। जैसे आपने कोई इमेज अपलोड किया, उसमें आपने ऑल टैग नहीं लगाया है तो बता देगा आपने ऑल टैग नहीं लगाया है। इंटरनल लिंकिंग आपने करी है कि नहीं करी है। लाइक एक एक लिंक हमें हाई अथॉरिटी साइट को देना होता है अपने आर्टिकल से, तो वो आपने दिया है कि नहीं, तो एक आउटबाउंड लिंक भी ज़रूरी होता है। तो वैसे करके बहुत सारे पैरामीटर्स वो बताते रहता है कि भाई आप इसको फुलफिल कर रहे हो कि नहीं, कितने कीवर्ड्स आपने डाले हैं, लाइक कीवर्ड स्टफिंग तो नहीं कर रहे हो, लाइक आपने पूरे आर्टिकल में सिर्फ कीवर्ड ही कीवर्ड डाल दिया, तो वो सारी चीज़ें वो उसमें बताता रहता है।
ओके ओके।
तो बिगनर्स के लिए तो काम का ही है ही है, और जो लाइक जो प्रो लोग हैं उनके लिए भी ईजी रहता है पता लगाना कि भाई हमारा एस सही हो रहा है कि नहीं हो रहा है।
हम्म हम्म।
और रैंक मैथ मैं यूज़ करता हूँ, पहले योस्ट यूज़ किया करता था, अभी मैं रैंक मैथ यूज़ करता हूँ।
तो ये दोनों के जो आपने बताया फीचर्स की चीज़ें बता देती है, फ्री वर्जन में बताता है या प्रीमियम, दोनों के प्रीमियम वर्जन है तो?
फ्री वाला ही मैं यूज़ करता हूँ, पेड के लिए बहुत सारे थोड़े फीचर्स बढ़ जाते हैं, बट ठीक है, अगर आप फ्री वाला भी यूज़ करते हो तो आपका काम अच्छा हो जाता है।
हम्म। और आपका क्या टेक है थीम्स के ऊपर? जैसे बहुत लोगों का मानना है कि हमें पेड थीम खरीदना चाहिए, वो ज़्यादा बेहतर परफॉर्म करते हैं, blogging आप शुरुआत कर रहे हैं तो क्या कोई चाहे तो फ्री थीम से शुरुआत करे तो कोई दिक्कत?
फ्री थीम से आप शुरुआत कर सकते हैं, बट कुछ फीचर्स होते हैं जैसे वो पेड में भी मिलते हैं, तो अगर आपको चाहिए फुल कस्टमाइजेशन चाहिए किसी भी थीम पे तो आप लाइक वो कर सकते हैं।
हम्म।
जैसे अभी आपने बताया कि Bluehost के साथ में आपको ना बहुत सारे वर्डप्रेस थीम फ्री में मिल जाते हैं, तो वो आप यूज़ कर सकते हैं अगर आप वहाँ से Hosting ले रहे हैं तो।
हाँ।
बाकी फ्री वाले थीम आप यूज़ करते हैं तो ठीक है, बट आप कहीं इंटरनेट से फ्री थीम डाउनलोड मत करिए, मतलब किसी पेड थीम को फ्री में डाउनलोड करके यूज़ मत करिए।
एग्जैक्टली।
फिर उससे क्या होता है ना, उसमें कई लोग अपना वायरस छोड़ देते हैं या फिर कुछ ऐसा, जिससे ना उनको आ, हाँ वो अटैक कर सकते हैं बाद में।
हम्म हम्म। <laughs> मैं मेरे साथ हुआ था ऐसा, हैक हो गया था, हैक हो गया था।
हम्म तो दिक्कतें हो जाती है। मेरा इवन मेरा टेक युक्ति भी हैक हुआ था एक साल पहले हाँ।
एग्जैक्टली। <laughs> ओके।
तो वो दिक्कतें होती हैं तो वो नहीं करना चाहिए।
ओके चलिए सतीश तो ये बहुत सारे क्वेश्चंस का आंसर आपने दिया। फाइनली एक चीज़ हम कहना चाहेंगे चाहे लाख चीज़ें हो कमाई हो बहुत पैसा हो ब्लॉग में website में लेकिन एक चीज़ मैं कहना चाहूँगा कि अगर एक जगह दो लोगों को खड़ा किया जाए एक ब्लॉगर को जो website पर लिखता हो पोस्ट और उसके मिलियंस ऑफ़ ट्रैफ़िक हो और और वो दस लाख भी कमाता हो उसकी जगह दूसरा एक एक हज़ार सब्सक्राइबर वाले यूट्यूबर को अगर खड़ा खड़ा किया जाए और उसके वीडियोस पे अगर लगभग हज़ार व्यूज़ भी आते हों तो कहीं ना कहीं जो ग्लैमर होता है जो इमेज होता है वो ज़्यादा चमकदार होता है यूट्यूबर का।
हम्म। हम्म। बिल्कुल बिल्कुल।
आप ये मानते हैं कि नहीं?
तो
और कहीं ना कहीं आप ब्लॉगर हैं और यूट्यूबर दोनों ही हैं तो आपको कौन सा ज़्यादा ज़्यादा नाम फेम भले पैसा कौन देता है और नाम फेम ज़्यादा कौन दिया क्या कहेंगे इस पे?
बिल्कुल। नहीं नाम फेम वगैरह तो मेरे को youtube ही दिया क्योंकि जब मैं blogging कर रहा था मैं पैसे तो वहाँ से कमा रहा था। लाइक मैं पहले मैंने हाँ पहले मैंने blogging से ही शुरू किया था
blogging पहले से पहले से कर रहा हूँ सतीश पहले कब से?
2015 से।
ओह my God अच्छा अच्छा।
और 2016 से हम लोग फुल टाइम हो गए थे तो फुल टाइम मतलब 2016 से youtube और ये blogging दोनों फुल टाइम करने लगे थे। बट मैं आपको एक चीज़ बता रहा हूँ तो मेरे को तो मतलब ऐसा था कि जब मैं छोटा था तो मैं छोटे पे मेरे को ये था कि यार फेमस कैसे हुए जाते हैं या फिर टीवी में लोग कैसे जाते हैं।
हम्म हम्म।
तो फिर मेरे को लगा यार कि ये ना youtube बड़ा सही चीज़ है, यहाँ पे कई लोगों को मैंने देखा जो फेमस हो रहे थे। तो जाके मैंने blogging के साथ साथ में youtube को एक्सप्लोर किया था।
हम्म।
यहाँ पे मैं एक और चीज़ कहना चाहूँगा सर, देखिए अब अब इंडिया में आप देखेंगे बड़े बड़े जो बिजनेसमैन हैं उनको ज़्यादा लोग नहीं जानते रहेंगे, बट वहीं शाहरुख खान है तो शाहरुख खान को लोग जानते रहेंगे, हर कोई जान रहा है, मतलब पूरे विदेशों में फेमस है, है ना।
हम्म। हम्म। हम्म हम्म
बट वहीं पे पैसे की बात करें तो उस बिजनेसमैन के पास शाहरुख खान से ज़्यादा पैसा होगा।
बिल्कुल।
तो पैसे में ब्लॉगर तो ज़्यादा आ ही जाएगा। अब अगर हम बात करें जो इंडिया में जो टॉप यूट्यूबर होगा ना, उससे भी ज़्यादा पैसा बहुत सारे ब्लॉगर्स कमा रहे हैं अंडरग्राउंड।
हम्म। एग्जैक्टली सच, सच्चाई है।
तो
मतलब ब्लॉगर्स को पता नहीं का पता नहीं है लोगों को इसलिए अट्रैक्ट नहीं करता आज के यूथ को। आज के यूथ को क्या ना ग्लैमर दिख रहा है ना कि हाँ ये इतना वायरल हो रहा है इतना पॉपुलर होता है इतने भीड़ आ रही है इसके पास मिलने के लिए इतना क्रेज है इसका वो चीज़ें अट्रैक्ट कर रही है आज के ऑडियंस को।
हाँ।
और इसलिए लोग डेस्परेट है ज़्यादातर रील्स और वीडियोज़ बनाने के लिए।
हम्म।
बट फैक्ट अगर देखा जाए एक एक जो लोग सर्चेबल website website टूल वगैरह वेब टूल जैसे मान लीजिए जैसे पीनल स्टेटस कैसे चेक करें ऐप बना रहे हैं जो एक एक ऐप डाले हुए हैं मिलियंस ऑफ डाउनलोड्स है मिलियन ट्रैफिक है वो इतना कमा रहे हैं कि आप सोचिए मत। बट वो चीज़ सामने नहीं है किसी के लिए ठीक है? ये तो फैक्ट है बिल्कुल।
तो वो एग्जैक्टली वही वही चीज़ है सर, वही चीज़ है कि ये चीज़ और वो जैसे शुरू में भी मैंने बोला कि वो आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आपको youtube करना है या फिर दोनों करना है या फिर आपको ब्लॉग करना है, और आप क्या चाहते हो, लाइक आपको क्या होना है, लाइक फेमस होना है, पैसे कमाना है, दोनों होना है, तो आपके लिए सारी चीज़ें अवेलेबल है। लाइक रील्स पे आप फेमस हो जाओगे लेकिन पैसे नहीं कमा पाओगे, बहुत बहुत कम कमा पाओगे। वहीं पे अगर आप youtube कर रहे हो तो youtube पे आप फेमस भी हो जाओगे, पैसे भी कमा लोगे।
एग्जैक्टली
ब्लॉग पे आप इन तीनों चारों सबसे ज़्यादा पैसा कमा लोगे।
सही बात।
तो हर जगह पे थोड़े बहुत एडवांटेज भी हैं, डिसएडवांटेज भी हैं, तो वो आपके ऊपर डिपेंड करता है।
सही।
अब सर एक एग्जांपल के लिए मान लीजिए हम पकड़ें तो ऐसा नहीं है कि अब मान लीजिए कृष्ण जी का जो सुदर्शन चक्र बहुत फेमस था, राइट?
हम्म। <laughs> हाँ।
ऐसा नहीं है ना कि वो तीर धनुष नहीं चला सकते या फिर दूसरे अस्त्र नहीं चला सकते थे, दूसरे शस्त्र नहीं चला सकते, ऐसा तो था नहीं, वो भी चला सकते थे, लेकिन उनका एक एज था, उनको सुदर्शन चक्र उनको दिया गया था।
बिल्कुल। हम्म।
अर्जुन को तीर धनुष में वो सुपर थे। ऐसा नहीं कि उनको अगर गदा नहीं, गदा दिया जाए तो गदा नहीं चला पाएंगे, चला तो वो भी लेते।
सही।
तो वो है कि आपका क्या एज है, आप क्या करना चाहते हो, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। तो आपको देखना है कि एक्सप्लोर करो कौन सा चीज़ आपको समझ में आता है, वो चीज़ पे आप लग जाओ।
बिल्कुल सतीश, बिल्कुल। दोस्तों हम आशा करते हैं कि आप समझ चुके होंगे और काफ़ी नॉलेजेबल और काफ़ी इंस्पायरिंग इंटरव्यू था ये सतीश के साथ, बहुत अच्छा वीडियो रहा। और आपको कैसा लगा, अगर कोई सवाल है तो कमेंट में कीजिएगा। और अगर आप एक ब्लॉगर या website आप शुरुआत करना चाहते हैं तो मैंने बहुत बढ़िया ऑफर दिया है Bluehost का, आप नीचे चेकआउट कर सकते हैं। Satish, thank you so much for joining, धन्यवाद।
Thank you sir, thank you so much.
मिलते हैं अगली बार, साथ में घर पे आके मिलते हैं और फिर मज़े करते हैं। बाय बाय,
बिल्कुल सर, बिल्कुल सर, मचाते रहिए।
बचाते रहिए।